पूर्णतया वैध और सर्व सुविधा युक्त कॉलोनी केसर प्राइड में प्लॉट लेने के लिए दिए गए नंबर पर अभी संपर्क करें अथवा विजिट भी कर सकते हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा के पदमनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली नई अनाज मंडी की दुकान नंबर 19 में नरेंद्र सिंह चौहान ने चोरी की शिकायत दर्ज कराई थी। पदमनगर थाने की टीम मौके पर पहुँची थी। दरअसल दुकान के पीछे दीवार में बड़ा छेद करके मूंग की बोरी चोर चुरा कर ले गए थे। अज्ञात चोरों के विरुद्ध अपराध दर्ज किया गया था। मौके पर हमारी टीम भी गई थी। मौके पर एक तिजोरी मिली, जिस पर फावड़े से वार भी किए गए थे और फावड़ा मौके पर छोड़कर चोर चले गए थे। घटना को संज्ञान में लेकर खंडवा एसपी मनोज कुमार राय ने एडिशनल एसपी महेंद्र तारनेकर को निर्देश दिए कि इस विषय को तत्काल खोला जाए, जिसके बाद एडिशनल एसपी महेंद्र तारनेकर के निर्देशन पर सीएसपी खंडवा अरविंद सिंह तोमर के मार्गदर्शन में थाना प्रभारी पदमनगर अशोक सिंह चौहान ने एक टीम बनाई, जिसमें उनके थाने के काफी जवान शामिल थे, पुलिस अधिकारी शामिल थे। उन्होंने मुखबिर की सूचना को एक्टिव किया और इसके अलावा साइबर सहित अन्य पुलिस के पास जो भी संसाधन रहते हैं उनका उपयोग किया। फाइनली उन्हें उन्होंने कुछ लड़कों को अभिरक्षा में लिया, संदिग्ध लड़कों को, जिनमें विजय पटेल पिता मायाराम पटेल दादाजी वार्ड और दीपक पिता रंजू, आकाश पिता मानक चंद, शिव उर्फ शिवा पिता राधेश्याम, दिनेश धुर्वे पिता नन्नू धुर्वे दादाजी वार्ड। इन सभी ने अपना गुनाह कबूल किया और इनसे मूंग की बोरी भी पुलिस की टीम ने जब्त कर ली है। इन्होंने बताया कि जब ये शॉप में घुसे थे, पीछे की दीवार तोड़कर, इन्हें ये भनक लगी कि अंदर सीसीटीवी है, इसलिए सीसीटीवी कैमरा तोड़कर ले गए और एक कैमरे को घुमा दिया। उन्होंने बताया कि उन्हें दो लोगों का डर था, एक उन्हें पुलिस का डर था, दूसरा उन्हें अकाकू का भी डर था कि अकाकू में वो आ जाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर लोग अकाकू देखते हैं। उन्हें ऐसा लगा कि अगर हम सीसीटीवी में आ गए और अकाकू में चल गया तो शायद लोग उनकी पहचान पुलिस को बता देंगे, ऐसा डर उनको उत्पन्न हुआ और उन्होंने आते ही सीसीटीवी कैमरे पर सबसे पहले ताबड़तोड़ हमला शुरू किया, यानी एक कैमरे को घुमा दिया, दूसरे और तीसरे कैमरे को उतार कर ले गए। उन्होंने तिजोरी पर बहुत प्रहार किए। उन्होंने कहा कि तिजोरी इतनी भारी थी कि उनसे वो पहले तो उठी नहीं और दूसरा फावड़ा लेकर वो आए थे, उन्होंने उस पर खूब फावड़े मारे, वो नहीं खुली। उनका टारगेट तिजोरी था, पर क्योंकि वो आए थे तो चोरी करके जाना ही था और उन्होंने फिर मूंग की बोरी चोरी की और उसके बाद बड़ी मेहनत करके उसे पहले छेद से निकाला, फिर दीवार से कुदाया और फिर ले गए। इस मामले में आपको बता दें, इन लड़कों से जब हमने बात की तो उन्होंने बताया कि उनकी ज़िंदगी की पहली चोरी है और वो अपनी गलती मानते हैं, ज़िंदगी में ऐसा कभी दोबारा नहीं करेंगे और अच्छा जीवन जीने की वो कोशिश करेंगे, ऐसा उन्होंने बताया। बहरहाल पूरे पदमनगर थाने की टीम ने इस मामले में मेहनत की। लगातार हो रही चोरियों पर अंकुश अंकुश लगाने को लेकर खंडवा एसपी मनोज कुमार राय भी एक्टिव हैं और इन लड़कों ने अपनी गलती मानी भी है और दोबारा ऐसा नहीं करेंगे, एक बेहतर जीवन जिएंगे, इस बात का वादा पुलिस से किया है और कोर्ट के समक्ष भी ऐसा इन्होंने कहा। इन्होंने बताया कि चोरी इन्होंने क्यों की, इनमें से कुछ को नशे की लत है, कुछ को जुए की लत है और जुआ और नशे के लिए इन्होंने इस वारदात को अंजाम दिया, लेकिन इन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया और अब ये दोबारा ऐसा नहीं करेंगे। इन्होंने ऐसा पुलिस को वादा किया, पर क्योंकि अपराध हो चुका है, पुलिस ने इन्हें अरेस्ट किया और न्यायालय में पेश किया। पूर्णतया वैध और सर्व सुविधा युक्त कॉलोनी केसर प्राइड में प्लॉट लेने के लिए दिए गए नंबर पर अभी संपर्क करें अथवा विजिट भी कर सकते हैं।